क्या हो गई भैया को? क्या हो गई? हाय गाइस देख रहे हैं आपको? हाय गाइस कर लो। हाय गाइस हाय गाइस मम्मा को हाय गाइस से बात करनी है? मम्मा को बात करने दो। जलूली बात करनी है। मम्मा जी को जलूली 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 बात करने दो। कर लो। तो आपने नहीं करो जल्दी से। अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. तो जी आज का जो video है वो मतलब किसी चीज़ पे आधारित है। जैसे कि टाइटल से आप लोग समझ गए होंगे कि किस चीज़ पे आधारित है। मैं ना Bigg Boss देख रही थी, सिंपल से बताती हूँ, मैं Bigg Boss देख रही थी अभी दो तीन दिन पहले। तो उसके अंदर Bigg Boss ने एक task दिया था कि जो रुबीना जी के पास एक वो था ना इम्यूनिटी स्टोन था, आ, वो वैसे उन्हीं के पास था, लेकिन अगर वो किसी और को चाहिए तो वो उसको अपना Deep Dark secret बताना था। यानी कि अपनी ज़िंदगी का ऐसा राज, अपनी ज़िंदगी का ऐसा राज, अपनी ज़िंदगी का ऐसा राज जिस जो उसने मतलब किसी को ना बताया हो। तो वहाँ पर लोगों ने अपनी अपनी ज़िंदगी के राज बताए और एजाज़ खान जो हैं वो जीत गए। तो ऐसे ही देखते देखते मुझे भी याद आया कि हाँ यार ऐसा होता है, हर किसी की ज़िंदगी में ना एक ना एक राज ज़रूर होता है जो कि हम किसी से Share नहीं कर पाते। तो फिर मेरे दिमाग में, आप लोगों को पता खुराफाती दिमाग है, मेरे दिमाग में भी एक चीज़ आई, मैंने कहा ये चीज़ मुझे भी करनी चाहिए। देखो Bigg Boss वाले हमें तो बुलाने वाले हैं नहीं, लेकिन हमारी भी मतलब एक फैमिली है। तो मेरे को पता नहीं कि दिमाग में आया और मुझे ऐसा लगा कि मुझे भी अपनी ज़िंदगी का एक राज़ जो कि मैंने भी आज तक किसी को नहीं बताया, आप लोगों के साथ Share करना चाहिए। वो इसलिए क्योंकि <clears throat> ऐसा लगता है जैसे कई बार ना चीज़ें होती हैं कि बंदा सोचता है कि नहीं मैं किसी को ना बताऊँ, डर जाता है, और फिर कई बार ऐसी सिचुएशन आ जाती है या मजबूरन या कभी चाह के, जैसे मेरे पास खैर कोई ऐसी मजबूरी तो है नहीं, कोई मुझे ट्रिगर पॉइंट तो कर नहीं रहा कि आप ज़रूर बताओ ये राज़, या मुझे इसे बता के कुछ मिलने वाला नहीं है। हो सकता है मेरा नुकसान ही हो, और हो सकता है नहीं मेरा नुकसान ही होगा <laughs> क्योंकि ये राज़ मैंने ना अपनी मम्मी को बताया है, ना किसी सिस्टर को बताया है, और <laughs> मैं किसी को नहीं बताया, लाइक किसी को भी नहीं बताया बताया मैंने। और आपके जीजू का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, तो किसी को भी नहीं बताया। और इस राज़ को बताने के बाद मेरी ज़िंदगी पे क्या असर आने वाला है वो जब आएगा तब कितना बताऊँगी, <laughs> लेकिन फ़िलहाल राज़ बता देती हूँ। तो चलो video स्टार्ट कर लेते हैं, उसके बाद मैं आप लोगों को बताती हूँ कि Meri zindagi का ऐसा कौन सा काला सच है जो मैं आज आप लोगों को बताना चाहती हूँ। और आ, मतलब बस यही है कि आ, ये राज़ जो मैं बताना चाह रही हूँ आप लोगों को, ये सुन के आप लोग मतलब आ, मेरी फैमिली से लुलाइटी चली गई <laughs> मतलब मुझसे दूर मत हो जाना। आ, है एक कड़वी सच्चाई है तो क्या कर सकते हैं, लेकिन मैं बस यही चाहती हूँ कि आप लोग जैसे मुझे प्यार अब तक करते आए हैं वो आगे भी करते रहना। और दूसरी बात, हाँ एक चीज़ आप लोगों से ज़रूर कहनी है कि आज मैंने एक न्यूड शेड ट्राई किया है। ये मैंने अभी हाल फिलहाल में शॉपिंग किया है, इसका भी मैं video ज़रूर बनाऊंगी, थोड़ा टाइम नहीं मिल पा रहा है, तो जब मैं video बनाऊंगी आप लोगों के साथ Share करूंगी। तो फ़िलहाल अब आप ये शेड देखिए और बताइए कि आप लोग को कैसा लग रहा है।
और जो मैंने और चीज़ें मंगाई हैं वो सब आप लोगों को दिखा दूँगी एक video बनाकर। तो चलो video स्टार्ट कर लेते हैं, देरी किस बात की, let get started. तो जी मैं आपको बता रही थी अपना Deep ND Dark secret. तो बात कुछ उन दिनों की है कि जब हम बच्चे भी नहीं हुआ करते थे, मतलब यंग एज में थे और मतलब ट्वेल्थ क्लास में थी मैं, अच्छी खासी, ऐसा कुछ नहीं था कि मैं ना, ना समझ हूँ, अच्छी मतलब ठीक थी, यंग गर्ल जैसे एक ग्रोइंग गर्ल जिसे कह सकते हैं, मैं वो थी। और हम लोग <laughs> हम लोगों का पता क्या था, मुझे बड़ा अजीब सा भी लग रहा है ये आप लोगों के साथ शेयर करने में। तो हम लोगों ने ना मतलब हमारा फेयरवेल था तो हम्म, बेबी दो मिनट, मम्मी को Deep Dark secret बताने दो सबको। बेबी शांति, बच्चों के साथ तो कुछ नहीं कर सकते। हाँ तो मैं आप लोगों को बता रही थी कि हम लोगों का फेयरवेल था, तो फेयरवेल में मतलब हम सारी गर्ल्स ही थी, आशिमा भी थी मेरे साथ। आशिमा मेरी बेस्ट फ्रेंड है, आप लोगों को पता होगा। तो आशिमा भी थी मेरे साथ। तो हम लोगों ने सबने क्या किया था कि अ, अ, पार्टी की थी, मतलब पार्टी क्या कि स्कूल में होते ही है, फेयरवेल तो देते ही हैं, तो हम लोग को फेयरवेल दी गई थी। इलेवेंथ क्लास के बच्चों ने हमें फेयरवेल दी थी। तो हम लोग काफ़ी अच्छे से ड्रेस्ड अप होके गए थे, बहुत अच्छे से हम तैयार हुए थे। अच्छा मैं फ़ोटो इधर उधर कहीं लगा दूँगी अपनी फेयरवेल का कि हम लोग कैसे लग रहे थे। और फिर हम लोग गए थे अपनी एक फ्रेंड के घर, वहाँ पर हम लोगों ने सबने फ़ोटो वोटो अच्छे से मतलब लिए थे। तो मैं अपनी सारी फ्रेंड्स की फ़ोटो आप लोगों को दिखा दूँगी ताकि आप लोगों को भी थोड़ा अंदाज़ा हो जाए कि मैं कितनी बड़ी थी और हम लोग कितने लोग थे। <clears throat> तो <laughs> तो फिर भी क्या हुआ वहाँ पर, वहाँ पर ठीक है हम लोगों ने पार्टी वार्टी करके और हम लोग वापस आ गए थे। और उसके घर पे भी लंच था, जैसे स्कूल से पार्टी ख़त्म होने के बाद। और हालांकि हम लोगों ने अपने घर पे बता दिया था, ऐसा तो खैर कभी भी नहीं हुआ कि मम्मी को बिना बताया मैंने कोई ज़िंदगी में काम किया हो, कभी भी नहीं। मम्मी को बता दिया था कि हाँ पार्टी ख़त्म होने के बाद, उसका घर स्कूल से पास ही था, दस मिनट की दूरी पे, तो हमने बताया था कि हम उसके घर जाएंगे और हम सा, सारी फ्रेंड्स उसके घर पे गए थे। और वहाँ पर हम लोगों ने मतलब, अ, लंच वंच किया था। उसके बाद हम आ गए थे अपने घर। तो <laughs> क्या हुआ था उस दिन वहाँ से आने के बाद मैंने मतलब उस टाइम पे ऐसे फ़ोन नहीं हुआ करते थे, तो मैंने वो किया था <laughs> स्टूडियो में जाके फ़ोटो क्लिक करवाया था अपना घर आने के बाद। और आशिमा अपने घर चली गई थी, मैं अपने घर आ गई थी। तो मैंने फ़ोटो क्लिक करवाया और मैं शायद मम्मी के साथ ही गई थी, हाँ मुझे याद है मैं मम्मी के साथ ही गई थी, घर के पास ही था स्टूडियो। मम्मी के साथ जाके मैंने अपना एक फ़ोटो क्लिक करा लिया। अब उसके बाद हम आ गए घर पे। तो फिर हाँ आशिमा जो थी ना, आशिमा का एक छोटा सा पर्स, वॉलेट का पर्स, वॉलेट, वॉलेट का पर्स नहीं, वॉलेट जिसके अंदर, अ, मतलब ये जो सिक्के होते हैं ना, ऐसे कॉइन्स थे, नोट वोट नहीं थे क्योंकि हम लोग सब बच्चे थे, बहुत ज़्यादा पैसे हम लोगों के पास किसी के पास भी नहीं होते थे, तो बच्चे ही थे, बच्चे मतलब वही ग्रोइंग गर्ल थे। तो वो उसके अंदर वो सिक्के रखे हुए थे, दो दो के, पाँच पाँच के, इस तरह से।
तो कोई बात नहीं, वो बात हो गई, हम लोग सब अपने घर आ गए, फ़ोटो हो गया, सब ठीक है। उसके दो दिन बाद क्या हुआ कि आशिमा, मैं स्कूल गई तो आशिमा ने बोला कि वो रज़िया, वो मेरा पर्स ना तेरे पास रह गया था तो वो मुझे दे दे। तो मैंने बोला ठीक है। तो उससे पहले <laughs> एक चीज़ हो गई थी कि वो फ़ोटो आना था मेरा, तो उसके लिए पैसे चाहिए थे। <clears throat> तो पता नहीं कोई बच्चा आया था क्या था, तो मैं, मेरे पास ना चेंज नहीं था, तो उसमें से पता नहीं मैंने दस रुपये या पंद्रह रुपये, मुझे कुछ एग्जैक्टली याद नहीं, लेकिन हाँ कुछ बीस रुपये के अंदर अंदर की कोई अमाउंट तो थी। मैंने उसमें से निकाल के, और मेरे पास कम पड़ रहे थे और मैंने उसमें से निकाल के दे दिए थे। हाँ शायद दो फ़ोटो थे, तो उस टाइम पे शायद पंद्रह रुपये का एक फ़ोटो था। हाँ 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 पंद्रह रुपये का एक फ़ोटो था, तो दस रुपये के आसपास कुछ पैसे थे, तो मैंने वो निकाल के चेंज उसमें से दे दिए। फिर मुझे था कि मैं इसे अंदर वापस डाल दूँगी, लेकिन फिर उसके बाद दो दिन बाद मैं स्कूल गई तो आयशा मैंने बोला कि यार मेरा ना पर्स तेरे पास रह गया। तो मैंने बोला ठीक है हाँ मैं ला दूँगी। तो फिर उसके थर्ड डे जब मैं स्कूल जा रही थी तो फिर मैं वो पर्स ना, मैं, मेरे बिल्कुल माइंड से ही निकल गया, मैं वो पर्स एज इट इज़ उठा के ले गई और मैंने आशिमा को वो पर्स दे दिया और मेरे माइंड से बिल्कुल निकल गया कि इसमें से मैंने दस रुपये के आसपास कुछ चेंज निकाले थे और मुझे इसके अंदर दोबारा डालने हैं। तो मैंने उसको पर्स दे दिया। अब आशिमा भी ले गई अपने घर पे। अच्छा हमारे एग्ज़ाम शुरू हो चुके थे तो आशिमा भी ले गई अपने घर पे। फिर नेक्स्ट डे आशिमा आई और उसने मुझसे पूछा कि रज़िया इसके अंदर से ना पता है तुझे इसके अंदर से कुछ पैसे कम हैं। मुझे एकदम से याद आया और याद आके फिर मुझे एकदम से रियलाइज़ हुआ यार अब अगर मैंने इसको बोला कि वो मतलब मैंने निकाले <laughs> तो वो सोचेगी कि हाँ मुझे मतलब मैं अब नहीं बता सकती <laughs> मुझे उस वक्त क्या हुआ था, और मैं फिर चुप हो गई। और उसने मुझे बोला कि उसमें से पता है कुछ मतलब पैसे चेंज बहुत ज़्यादा नहीं, ऐसे ही पैसे कम हैं। तो मैंने कहा अच्छा, मैं चाहती थी बताना लेकिन मैं नहीं बता पाई उसे। और फिर उसने मतलब ऐसी बात होती रही तो बहुत बार मेरे मुंह पे आया कि मैं उसको बताऊं बताऊं कि वो पैसे मैंने लिए, लेकिन मैं पता नहीं क्यों हिम्मत नहीं जुटा पाई। और वो फिर उसने एक चीज़ और बोली थी कि हो सकता है हम आकांक्षा के घर गए थे, वहाँ इतने सारे फ्रेंड्स थे, हो सकता है किसी ने ले लिए हों। तो मैंने उस बा, बात पे हामी भी भरी थी कि हाँ हो सकता है ऐसा हो चुका हो, लेकिन ये मेरी कितनी गलत बात थी कि मैंने नहीं बताया कि वो किसी ने नहीं, वो मैंने लिए थे और कोई ऐसे मतलब चुराए नहीं थे, वो ऐसे जस्ट था कि कम पड़ रहे थे निकाल लिए थे, वापस डालना भूल गई। और फिर वो अपनी गलती को कहते हैं ना, अपनी गलती को मानने के लिए कि वो चाहिए, <laughs> लेकिन मैंने अपनी गलती नहीं मानी। और ये राज़ मैं आज आप लोगों के सामने बता रही हूँ और ये राज़ आशिमा भी देखेगी तो उसको रियलाइज़ होगा कि गलती मैंने की थी। <laughs> तो मैं आशिमा से कहना चाहती हूँ, आशिमा मुझे माफ़ कर दे मेरी बहन, मुझे बहुत बड़ी गलती हो गई, मैं तेरे दस या पंद्रह रुपये जो भी थे, मैं तो खैर पंद्रह ही दूंगी, चाहे दस थे बारह थे, मुझे अभी एग्जैक्टली याद नहीं है, लेकिन मैं दूंगी ज़रूर। मरने से पहले अपना मुंह मतलब कहते हैं ना उजला करना ज़रूरी होता है, तो मैं ये ज़रूर करूँगी। और बस मैं आप लोगों को ये बताना चाहती हूँ कि यही है Meri zindagi ka Deep ND Dark secret। और मेरे को मैं जब भी उस इंसिडेंस को याद करती हूँ मुझे पता नहीं क्या होता है। मुझे ऐसा लगता है कि ये क्यों हुआ था? मेरे लिप्स सील क्यों हुए थे? मैंने क्यों नहीं आशिमा को बताया? क्यों? कौन सी ऐसी शर्मिंदगी थी जो मुझे हुई थी? ठीक है, चीज़ थी, मुझे ज़रूरत थी, मैंने ले लिए थे, फिर मुझे उसके अंदर, मैं डालना भूल गई तो मैं बोल देती ना कि मैंने नहीं डाले, लेकिन मैं नहीं बोल पाई। कई बार ऐसा होता है कि हम चीज़ें नहीं कर पाते। तो बस यही है Meri zindagi ka Deep ND Dark secret। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आया और अगर आप लोगों ने भी अपने टाइम पे ऐसा कुछ भी किया हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। Meri zindagi की सबसे बड़ी शरारत थी और सबसे बड़ी गलती थी जिसके लिए मैं आज भी पछताती भी हूँ और शर्मिंदा भी होती हूँ। और आशिमा से भी मैं माफ़ी मांगना चाहती हूँ कि आशिमा मैंने तेरे साथ इतना बड़ा धोखा करा, तो मुझे माफ़ कर दे मेरी बहन प्लीज़। <laughs> तो बस video पसंद आया तो ढेर सारा Like करना और आप लोग अपने सीक्रेट मेरे साथ ज़रूर Share करना, मुझे बहुत खुशी होगी। तो मैं मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट video में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखना, दुआओं में मुझे याद रखना। अल्लाह हाफिज़।